सो गाइस, पिछले वीडियो में हम लोगों ने डार्क मोड को इनेबल करा था। बाय डिफ़ॉल्ट जो थीम था हमारा वो लाइट था, बट हम यहाँ से इनेबल डार्क मोड कर सकते हैं और डिसेबल भी कर सकते हैं डार्क मोड को जब मन चाहे। तो बहुत बढ़िया बन गई थी। एक चीज़ यहाँ पर मैं और ऐड करना चाहता हूँ जो कि है अलर्ट्स, जो कि Bootstrap out of the box offer करता है। तो यहाँ पर अगर मैं लेकर आऊँ आपको कंपोनेंट्स में और इसके बाद मैं अलर्ट्स में लेकर आऊँ, तो यहाँ पर देखो एक डिसमिसेबल अलर्ट नाम की चीज़ होती है बूटस्ट्रैप में। और मैं बताता हूँ कि क्या फ़ायदा होता है उसका। आप क्या कर सकते हो कि यहाँ पर आप जैसे ही इसको लेकर आते हो, जैसे मान लो ये अलर्ट आ गई यहाँ पर, तो मैं ये एक्स पे क्लिक करके इसको डिसमिस कर सकता हूँ। तो मैं इस तरह का एक अलर्ट कंपोनेंट बनाऊंगा और हम अपनी ऐप के अंदर जितने ज़्यादा कंपोनेंट्स बनाएंगे उतना अच्छा है। मैं यहाँ पर अगर आप लोगों को अलर्ट डॉट जे एस बनाकर दिखाऊँ और मैं यहाँ पर react फंक्शनल बेस्ड कंपोनेंट बनाऊँ, और यहाँ पर देखो ये भी समझ गई प्यारी, फिर से अलर्ट डॉट जे एस था, अलर्ट जो एक्सटेंशन है मेरी वो समझ गई कि यहाँ पर मुझे ये यूज़ करना है और मैं डेफिनेटली ये रिटर्न कर दूंगा। और मैं यहाँ पर definitely class is equal to को रिप्लेस कर दूंगा class name is equal to से। और इसमें H T M L forward जो टैब इंडेक्स है वो तो है ही नहीं, तो यहाँ पर देखो मैंने गड़बड़ करी है class name is equal to से, ठीक है। तो मैं इसको रिप्लेस कर दूंगा और यहाँ पर डेफिनेटली मैं ये एज is नहीं रखना चाहूँगा। मैं ऑब्वियसली ये चाहूँगा कि जो अलर्ट है हमारा वो हमको सप्लाई किया जाए एज अ प्रॉप, ठीक है। तो यहाँ से मैं प्रॉप्स लूँगा, तो मैं यहाँ पर प्रॉप्स लिख देता हूँ। और प्रॉप्स लिखने के बाद मैं क्या करूँगा कि यहाँ पर जो पूरा का पूरा मेरा अलर्ट मैसेज है वो डालूँगा। तो मैं यहाँ पर लिख दूँगा प्रॉप्स डॉट अलर्ट, ओके। तो यहाँ पर ये चीज़ लिखने के बाद मैं क्या करूँगा, ये चीज़ मैंने कर दी और ये बाकी जो डिसमिस करने वाला है वो हो जाएगा काम हमारा। ऐप डॉट जे एस के अंदर मैं कहाँ पर डालूँगा अपने अलर्ट को, नैव बार के जस्ट नीचे। तो मैं यहाँ पर अलर्ट लिखूँगा कुछ इस तरह से, A L E R T. और यहाँ पर देखो मैं जैसे ही ये करूँगा, आ, मैं इनफैक्ट इसको इस तरह से क्लोज़ करना प्रेफर करूँगा, इसको यहाँ से हटा देता हूँ। इस तरह से आप लिख दोगे तो ऑटोमेटिकली अलर्ट आपका इंपोर्ट हो गया। और अगर किसी का नहीं भी हुआ है ना तो यार इसको इंपोर्ट कर लेना मैनुअली, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और ये करने के बाद हमारी react ऐप में देखो यहाँ पर ये कुछ इस तरह से दिखाई पड़ रही है। और इस तरह से इसलिए दिखाई पड़ रही है क्योंकि इसके अंदर कोई आ, कुछ है नहीं एक्चुअली। अगर मैं यहाँ पर अलर्ट को भेजूँ as a prop, alert text भेजूँ और कुछ ऐसा करूँ, आपको मैं दिखाता हूँ। मैं यहाँ पर लिखूँ alert is equal to let us say this is alert, और मैं सेव करूँ और इसके बाद मैं रिलोड करूँ तो यहाँ पर देखो this is alert लिख कर आ गया और इसको डिसमिस किया जा सकता है, ठीक है। और डार्क मोड पे भी ये कैसा दिखेगा दिखा देता हूँ एक बार आपको, ऐसा दिखेगा डार्क मोड पर this is alert, ठीक है। अगर आप इसको स्ट्रॉन्ग के अंदर रखना चाहते हो जैसे कि ये था पहले, तो रख लेना, मतलब आ, वो आपकी मर्ज़ी रहेगी। यहाँ से मैं कट करके ऐसे डाल देता हूँ और यहाँ पर प्रॉप्स डॉट अलर्ट मैंने डाल दिया है, तो थोड़ा सा ये गाढ़ा दिखेगा जैसे आप देख सकते हो यहाँ पर। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे अभी कि एक अलर्ट नाम की स्टेट बनाएंगे। जिस तरह से हमने ये बनाया ना, हम अलर्ट नाम की एक स्टेट बनाएंगे। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मैं यूज़ स्टेट लिखूँगा और यूज़र स्टेट नहीं, यूज़ स्टेट, और मैं क्या करूँगा, अलर्ट नाम से एक स्टेट बनाऊंगा। तो जो हमारी अलर्ट होगी वो बाय डिफ़ॉल्ट नल होगी, ठीक है। अब देखते जाओ यहाँ पर क्या होगा। अलर्ट एक ऑब्जेक्ट है, याद रखना अलर्ट को मैं एक ऑब्जेक्ट बना रहा हूँ, ठीक है। और एक मैं मेथड लिखूंगा सेट अलर्ट नाम का। सेट अलर्ट नाम का मेथड क्या करेगा, अलर्ट को सेट कर देगा। तो मैं सेट अलर्ट नाम से एक मेथड बनाऊंगा, एक एरो फंक्शन का इस्तेमाल करूंगा। और सेट अलर्ट क्या लेगा, एक तो मैसेज लेगा जो अलर्ट मैसेज है, और टाइप ऑफ अलर्ट लेगा। और ये बेसिकली क्या करेगा, आ, अब यहाँ पर देखो सेट अलर्ट नाम का मैसेज मेरा आ, ये कॉन्फ्लिक्ट कर रहे हैं नाम, ये जो अलर्ट स्टेट को सेट करने का जो फंक्शन है और ये वाला फंक्शन, तो मैं इसका कुछ और आ, इसका नाम मैं शो अलर्ट रख देता हूँ यार, ठीक है, क्योंकि ये सेट अलर्ट अलग है, शो अलर्ट अलग है। सेट अलर्ट क्या है, इस वैल्यू को सेट करने के लिए, जो स्टेट वेरिएबल है हमारा अलर्ट नाम का, उसको सेट करने के लिए है। और शो अलर्ट क्या है, शो अलर्ट हमारा यहाँ पर एक फंक्शन है जो कि हमें मदद करेगा अलर्ट मैसेजेस को शो करने में। अब ये टाइप क्या है, मैं टाइप बता देता हूँ आप लोगों को क्या है। अगर आपने बूटस्ट्रैप यूज़ करा है तो शायद आपको पता भी चल गया होगा अब तक क्या है टाइप। अब अगर आप लोगों ने बूटस्ट्रैप में काम नहीं किया है तो मैं आपको बता दूँ कि ये चार तरह के अलर्ट मैसेजेस हैं, आप लोग देख सकते हो यहाँ पर। एक तो हमारा यहाँ पर अलर्ट प्राइमरी है ये, और ये सक्सेस है, ये वार्निंग अलर्ट है, और ये हमारा डेंजर अलर्ट है। तो डेंजर आप लिखोगे तो रेड कलर का अलर्ट मैसेज मिलेगा, सक्सेस के लिए ग्रीन कलर का मिलेगा। तो आप किसी भी तरह का अलर्ट सेट कर सकते हो। अगर आपके एप्लीकेशन में आप कोई वार्निंग रेज करना चाहते हो कि भाई आपने ऐसे ऐसे कर दिया, तो आप एक वार्निंग वाला अलर्ट सेट कर दो। तो मैं बेसिकली क्या करूँगा, ये सारे के सारे अलर्ट्स जो हैं ये सेट करने की कोशिश करूँगा यहाँ पर। तो मैं क्या करूँगा कि जो हमारा सेट अलर्ट है मैं उसको इस्तेमाल करूँगा। मैं कहूँगा जो अलर्ट है उसको कुछ इस तरह से सेट कर दो। इसमें एक तो मैसेज होगा मेरा, अलर्ट का मैसेज। तो मैसेज जो होगा वो मैं यहाँ पर इसको एम एस जी कर देता हूँ ताकि आपको पता चल जाए कि ये वाला मैसेज ये है, ठीक है। वैसे मैं दोनों सेम भी यूज़ कर सकता था, बट जस्ट आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए मैंने इसको एम एस जी कह दिया, इसको मैसेज कह दिया जो यहाँ पर मिल रहा है। और इसको मैं इसी चीज़ को दिखाने के लिए कि आप इन दोनों चीज़ों को सेम भी रख सकते हो, तो मैं टाइप को टाइप कर देता हूँ, यानी कि जो भी टाइप पास हुआ है वो यहाँ आएगा और ये एक ऑब्जेक्ट बन जाएगा। तो अलर्ट क्या है, अलर्ट बेसिकली एक ऑब्जेक्ट है जो कि मैंने अभी सेट कर दिया। तो पहले अलर्ट मेरा नल था, ठीक है, अब अलर्ट मेरा क्या है, एक ऑब्जेक्ट है। तो अब मैं क्या करूँगा, कोई भी काम अगर मैं कर रहा हूँ, जैसे मान लो मैं टॉगल कर रहा हूँ डार्क मोड को, या फिर let us से मैं आ, अपने इस टेक्स्ट फॉर्म वाले कंपोनेंट के अंदर ही मैं मान लो कुछ टेक्स्ट के साथ कर रहा हूँ, तो मैं चाहूँगा कि मैं एक अलर्ट दिखाऊँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पर करूँगा क्या, अब मैंने अलर्ट is equal to ये कर दिया, तो मैं अलर्ट is equal to इसको अलर्ट पास करूँगा, और ये अलर्ट क्या है, अलर्ट ये वाली हमारी स्टेट है, ठीक है। तो ये जो वेरिएबल है, ये जो स्टेट वेरिएबल है, ये पास हो जाएगा कहाँ पर, अलर्ट के अंदर। और अलर्ट के अंदर मैं इसको कैसे इस्तेमाल करूँगा, ये ऑब्जेक्ट है हमारा एम एस जी और टाइप एस में, तो alert dot M S G मैं props dot alert dot M S G यहाँ पर लिखूंगा और उसी के साथ साथ props dot alert dot type यहाँ पर लिखूंगा। इनफैक्ट मैं काम करता हूँ, आपको दिखाता हूँ। मैं आ, मैं इसे कॉपी करूँगा और आप लोग देखते जाना अभी यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ। मैं कोलन लगाकर कुछ ऐसे करूँगा और आप देखो यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ। मैंने यहाँ पर टाइप लिख दिया, तो अगर ये टाइप इसका सक्सेस है तो यहाँ पर सक्सेस लिख कर आएगा और यहाँ पर क्या लिख कर आएगा, props dot alert dot message ऐसे करके लिख कर आएगा, जो भी मैसेज होगा अलर्ट का, ठीक है। तो अब मुझे क्या करना है, इस फंक्शन को ही पास करना है, शो अलर्ट नाम के फंक्शन को पास करना है। किसको देना है मुझे, टेक्स्ट फॉर्म को देना है। टेक्स्ट फॉर्म को देकर मैं क्या बोलूँगा, मैं टेक्स्ट फॉर्म को देकर ये बोलूँगा कि भाई टेक्स्ट फॉर्म तुम्हें जब भी अलर्ट दिखाना हो तुम इस फंक्शन को कॉल कर लेना, अलर्ट शो हो जाएगा। बट उससे भी पहले मैं आपको दिखाता हूँ कि जब भी हम डार्क मोड सेट कर रहे हैं, जैसे मान लो कि मोड अगर हमारा लाइट है तो हम सेट मोड डार्क कर रहे हैं, तो मैं क्या करूँगा, सेट अलर्ट को कॉल करूँगा और सेट अलर्ट को मैं जो मैसेज है वो दूंगा dark mode has been enabled, और उसी के साथ साथ जो दूसरा आर्ग्यूमेंट है इसका उसको मैं सक्सेस करूँगा, ठीक है। तो डार्क मोड हमारा इनेबल हो जाएगा जैसे ही मैं क्लिक करूँगा, टॉगल मोड वाला फंक्शन रन होगा। और सिमिलरली मैं क्या करूँगा, यही काम करूँगा लाइट मोड के साथ भी, light mode has been enabled, light mode has been enabled और सक्सेस। अब मैं दिखाता हूँ ये किस तरह से काम कर रहे हैं। अब यहाँ पर ये कह रहा है can not read type property type of null. तो देखो एक दिक्कत आ गई यहाँ पर। दिक्कत क्या आ गई, दिक्कत ये आ गई कि मैं यहाँ पर इस्तेमाल कर रहा हूँ किस चीज़ को, प्रॉप्स डॉट अलर्ट को, लेकिन ये तो पूरा नल है, मतलब इनिशियली तो नल है ना, मेरा कोई अलर्ट है ही नहीं। तो एक सिंटेक्स के बारे में बताऊंगा अभी यहाँ पर आप लोगों को, और समझना उस सिंटेक्स को मैं प्रेफर नहीं करता हूँ, बट यूज़ करने में मज़ा आता है उस सिंटेक्स को, और उसी के साथ साथ बहुत सारे लोग यूज़ करते हैं, इसलिए जानना बहुत ज़रूरी है, कम्युनिटी बहुत प्रेफर करती है, ऐसा समझ लो, ठीक है। मैं तो if else statements लिखकर आपको अच्छी तरह से समझा दूंगा, बट ये वाला जो सिंटेक्स मैं अभी आपको दिखाने जा रहा हूँ वो देखते जाना आप। तो मैं यहाँ पर लिखूंगा प्रॉप्स डॉट अलर्ट और लिखूंगा एंड एंड, और मैं इसको सेव करूंगा। अब ये ये सिंटेक्स क्या है, ये सिंटेक्स किस तरह से काम करता है, इस चीज़ को समझ लेते हैं। तो बेसिकली क्या होता है कि जब भी आप ये डबल एंड यूज़ करते हो, आप एंड ऑपरेटर यूज़ करते हो जावास्क्रिप्ट के अंदर, तो क्या होगा कि सबसे पहले तो आपकी ये वाली जो चीज़ है वो इवैल्यूएट होगी। अगर यही फॉल्स हो जाती है, नल हो जाती है, तो आगे की चीज़ इवैल्यूएट ही नहीं होगी, और अगर ये ट्रू होती है तो दूसरी भी इवैल्यूएट होगी। तो जब ये चीज़ इवैल्यूएट होगी तो क्या होगा, बेसिकली ये चीज़ आपकी रिटर्न हो जाएगी। तो अगर प्रॉप्स डॉट अलर्ट नल है तब क्या होगा, तब ये चीज़ मुझे नहीं मिलेगी, लेकिन अगर प्रॉप्स डॉट अलर्ट नल नहीं है तब मुझे ये चीज़ मिलेगी। तो इसको कहना या ये कहना कि if props dot alert is not null do this, ये कहना सिमिलर है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर कुल मिलाकर यही बात कह रहा हूँ कि अगर ये चीज़ जो है एक फॉल्स में वैल्यूएट होती है तब कुछ करो ही मत, वरना ये करो, ठीक है। तो ये सिंटेक्स हमेशा याद रखना। और देखो ये चीज़ हमारी फिक्स हो चुकी है। मैं इनेबल डार्क मोड करूँगा तो यहाँ पर देखो दिक्कत तो आ रही है मुझे, दिक्कत यहाँ पर आ रही है और मेरा मैसेज यहाँ पर नहीं आ रहा है। मुझे वो भी देखना पड़ेगा कि क्यों नहीं आ रहा है मेरा मैसेज। और मैं यहाँ पर देखता हूँ कि कंसोल में क्या कोई एरर भी बैठा हुआ है। हाँ यार एरर बैठा हुआ है, ये क्या कह रहा है? तो यार ये जो एरर है वो बेसिकली मुझसे ये कह रहा है कि आपने सेट अलर्ट को यूज़ कर दिया, आपको शो अलर्ट यूज़ करना चाहिए। देखो मैंने बहुत ही कंफ्यूजिंग नाम रखे हैं दोनों। देखो सेट अलर्ट क्या है, सेट अलर्ट इस स्टेट को सेट करने का जो फंक्शन है वो है, और शो अलर्ट क्या है, शो अलर्ट ये वाला फंक्शन है जो कि रन होता है, ये मैसेज और टाइप लेता है। तो ये शो अलर्ट फंक्शन है जो मैसेज और टाइप लेता है। देख रहे हो आप लोग, यहाँ पर मैंने मैसेज और टाइप जो लिया है, शो अलर्ट लिखना चाहिए था, मैंने सेट अलर्ट लिख दिया था गलती से। अभी देखते हैं सेव करके क्या सीन है, ठीक है। मैं इसको रिलोड किया, अभी सब कुछ सही लग रहा है मुझे। इनेबल डार्क मोड किया मैंने यहाँ पर और देखो success, dark mode has been enabled. लेकिन सिर्फ इतना ही नहीं, मैं एक चीज़ आपको और दिखाता हूँ। मैं यहाँ पर जो हमारा यहाँ पर अलर्ट वार्निंग लिखा हुआ है, मैं यहाँ पर props dot alert dot type use करना चाहता हूँ। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर बैकटिक्स लगाऊंगा। ये सिंटेक्स हम पहले देख चुके हैं, तो थोड़ा सा मैं तेज़ लिखूंगा ये चीज़ यहाँ पर और आप लोग को दिखाता हूँ मैं। ये पूरी जावास्क्रिप्ट है, तो इसको करली ब्रेस के अंदर और फिर उसी के साथ साथ डॉलर लगाकर मैं यहाँ पर ये जो टेम्पलेट लिटरल है इसके अंदर वेरिएबल डाल सकता हूँ और यहाँ करली ब्रेस की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर अब ये ग्रीन कलर का मुझे शो होगा, देख रहे हो, success dark mode has been enabled, ठीक है। अब उसी के साथ साथ मुझे एक चीज़ और करनी है कि ये जो मेरा सक्सेस है, ये जो सक्सेस है, मैं इसका पहला कैरेक्टर कैपिटल करना चाहता हूँ, तो वो भी मैं करना चाहूँगा। तो ऐसा करने के लिए मैं क्या करूँगा, यहीं पर एक फंक्शन बनाऊँगा और वो जो फंक्शन है उसका नाम मैं रखूँगा कैपिटलाइज। तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ const capitalize is equal to एक एरो फंक्शन, और ये जो कैपिटलाइज है ये क्या लेगा, ये मेरा एक वर्ड लेगा, मैं उस वर्ड को कैपिटलाइज करना चाहूँगा। तो जावास्क्रिप्ट के अंदर कोई कैपिटलाइज फंक्शन नहीं होता है, तो आप कुछ ऐसा कर सकते हो, आप कह सकते हो const lower is equal to word dot to lower case, ठीक है। तो टू लोअर केस नाम का एक मेथड है जावास्क्रिप्ट के अंदर। और मैं क्या करूँगा, रिटर्न करूँगा। ध्यान से देखना मैं क्या रिटर्न कर रहा हूँ। मैं जो मेरा स्ट्रिंग है, जो मेरी यहाँ पर कैर एट ज़ीरो, तो मैंने कहा S T R dot char at, तो मैं इसको करूँगा lower dot char at zero dot to upper case, यानी कि जो पहला हमारा कैरेक्टर है उसको अपर केस में कर दो, और उसके बाद क्या करो, लोअर डॉट स्लाइस, और क्या करो, यहाँ पर मैं वन लिख दूंगा। तो ये क्या करेगा, ये पहले कैरेक्टर को छोड़ के सारे कैरेक्टर ले लेगा। तो अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पर कैपिटलाइज के अंदर दे दूंगा इसको, जो मेरा props dot alert dot capitalize और props dot alert dot type मैं कुछ इस तरह से दे दूंगा, तो ये मेरा कैपिटलाइज भी कर देगा। देखो success dark mode has been enabled, ठीक है। तो मैं डार्क मोड को डिसेबल करूंगा, success light mode has been enabled, ठीक है। और मैं इसको बंद कर सकता हूँ। अब मैं अगर convert to upper case, convert to lower case, इसमें भी अलर्ट देखना चाहता हूँ, तो मैं क्या करूँगा, मुझे बहुत सिंपल सा काम करना है। ये जो मेथड है मेरा शो अलर्ट, इसको मुझे पास कर देना है कहाँ पर, टेक्स्ट फॉर्म में। तो मैं शो अलर्ट को पास कर दूंगा टेक्स्ट फॉर्म में। मैं कहूँगा show alert is equal to show alert. और एक्चुअली में मैं क्या करूँगा, टेक्स्ट फॉर्म के अंदर जाकर जितने भी ये हैंडलर्स हैं इसमें ये मेथड मैं यूज़ कर सकता हूँ। किस तरह से यूज़ कर सकता हूँ, मैं ऐसे यूज़ कर सकता हूँ, प्रॉप्स डॉट शो अलर्ट, और मैं यहाँ पे कुछ ऐसा कर देता हूँ, Uh, मैं ऑन चेंज के अंदर नहीं डालना चाहता अलर्ट, मैं डालना चाहता हूँ जब मैं अपर केस में कन्वर्ट कर रहा हूँ, कन्वर्टेड टू अपर केस, ठीक है। मैं कुछ इस तरह से करूँगा और क्या दूंगा मैं इसमें, सक्सेस। और सेम काम मैं लोअर केस के लिए कर सकता हूँ और सिमिलरली आप बाकी के जो हैंडलर्स हैं उसमें भी मैसेज लगा सकते हैं, तो खुद लगा लेना आप लोग, ठीक है। तो मैं लिख देता हूँ लोअर केस और ये भी सक्सेस रहेगा, ठीक है। तो अब यहाँ पर मैं दिखाता हूँ आप लोगों को इसको रिलोड करके कि ये सही से चल रहा है कि नहीं चल रहा है। मान लो मैंने कुछ लिखा, convert to upper case, converted to upper case, ठीक है, और कन्वर्ट टू लोअर केस करूँगा, कन्वर्टेड टू लोअर केस। अब एक चीज़ और मैं चाहता हूँ, पता है क्या, मैं नहीं चाहता कि ये अलर्ट यहाँ पर टंगा रहे। टंगा रहेगा मतलब मैं नहीं चाहता कि मैं जैसे ही इनेबल करूँ डार्क मोड, अब देखो मैंने जैसे ही इनेबल किया डार्क मोड, वैसे के वैसे ही ये मुझे अलर्ट नहीं दिख रहा है। उसका रीज़न पता है क्या है, मैंने अलर्ट को डिसमिस कर दिया है। तो मैं नहीं चाहता कि अगर अलर्ट मेरी डिसमिस हो जाए उसके बाद भी मैं अलर्ट को नहीं दिखा पाऊँ। देखो मैं दिखा ही नहीं पा रहा हूँ अलर्ट को, देख लो मुझे रिलोड करना पड़ेगा अलर्ट को दिखाने के लिए। तो ये एक तरह का बग्स है, इसको फिक्स करेंगे, ठीक है। कैसे फिक्स करेंगे, मैं चाहता हूँ कि एक बार मैं ये अलर्ट दिखाऊं तो करीब दो सेकंड के बाद ये खुद गायब हो जाए, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि ये अलर्ट टंगे रहे हमेशा के लिए। बस हाँ, यूज़र को पता चल जाए कि हाँ भाई उनकी स्ट्रिंग लोअर केस में कन्वर्ट हो गई है और मेरे हिसाब से दो सेकंड तक टंगा रहे और ये अलर्ट चला जाए उसके बाद। तो ऐसा करने के लिए हम क्या करेंगे, देखो हम क्या करेंगे। तो ऐसा करने के लिए हम लोग यहाँ पर कुछ ऐसा करेंगे। सबसे पहले तो ये जो मेरा क्रॉस वाला बटन है मैं इसको हटाना चाहूँगा। मैं नहीं चाहता कि ये क्रॉस वाला बटन रहे यहाँ पर, क्योंकि एनीवेज मैं अलर्ट को डिसमिस कर रहा हूँ दो सेकंड बाद, तो यूज़र को डिसमिस करने का तरीका देने का कोई मतलब नहीं है। पहली चीज़ तो मैंने ये करी। उसी के साथ साथ ये जो सेट अलर्ट है, मैं क्या करूँगा, सॉरी जो मेरा शो अलर्ट है जहाँ पर मैं ये अलर्ट को शो कर रहा हूँ, उसके अंदर मैं एक लॉजिक लिखूंगा। सबसे पहले तो मैंने अलर्ट को सेट कर दिया, इसके बाद मैं कहूँगा कि दो सेकंड के बाद क्या करो, सेट अलर्ट नल कर दो, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, सेट टाइम आउट का यूज़ करूँगा। सेट टाइम आउट क्या करता है, सेट टाइम आउट कुछ टाइम के बाद आ, क्या करेगा कि आपका कुछ रन करेगा लॉजिक, ठीक है। तो सेट टाइम आउट किया मैंने और मैं यहाँ पर लिख दूंगा सेट अलर्ट और सेट अलर्ट नल। तो मैं कुछ टाइम के बाद इसको नल कर दूंगा। अब देखो ये कैसे काम करेगा। तो यहाँ पर देखो मैंने रिलोड किया इसको, डार्क मोड को मैंने इनेबल किया, तीन सेकंड में गिन रहा हूँ और तीन सेकंड मैंने गिने और ये चला गया। देखो इसी तरह मैं कन्वर्ट टू अपर केस करूँगा, तीन सेकंड गिने, तीन सेकंड गिन लो आप, चला गया। मैं इसको यार दो सेकंड करना चाहूँगा, इनफैक्ट मैं इसको पंद्रह सौ करना चाहूँगा, डेढ़ सेकंड। मेरे हिसाब से तीन सेकंड बहुत ज़्यादा है, आपको अगर कम लग रहे हैं तो बढ़ा लेना आप, ठीक है। इनेबल और ये चला गया। देखो अलर्ट, मेरे हिसाब से इतना काफ़ी है। किसी ने कुछ लिखा, कन्वर्ट टू अपर केस गया। क्लियर टेक्स्ट मैं सब में अलर्ट डाल देता हूँ, वरना बहुत सारे लोग मुझे मैसेज करेंगे, कमेंट में लिखेंगे कि यार आ, हमने बाकी मेथड्स में क्यों नहीं लिखा, इस वाले मेथड में क्यों लिखा। तो मैं सभी में डाल देता हूँ कॉपी करके, क्योंकि मुझे इस तरह के क्वेश्चंस भी आते हैं। तो मैं जो क्लियर क्लिक है, टेक्स्ट क्लियर्ड, तो मैं ये सारा डाल देता हूँ यहाँ पर टेक्स्ट क्लियर्ड, और ऑन चेंज के अंदर मैं कुछ नहीं डालना चाहता। फिर ये जो हैंडल कॉपी हमने लिखा था, कॉपी टू क्लिपबोर्ड कर देता हूँ उसको, कॉपी टू क्लिपबोर्ड। और यहाँ पर तो बहुत ज़रूरी है, जब कोई क्लिक करता है कॉपी टू क्लिपबोर्ड लिख कर आना बहुत ज़रूरी है, ताकि यूज़र को तसल्ली मिल जाए कि हाँ भाई कॉपी हो चुका है क्लिपबोर्ड पर। यहाँ पर मैं क्या करूँगा, removed extra spaces, extra spaces removed, ठीक है, कुछ इस तरह से लिखूंगा। तो मैंने यहाँ पर अलर्ट दिखा दिए हर एक्शन के करस्पॉन्डिंग। डार्क मोड इनेबल करूँगा तो यहाँ पर dark mode has been enabled आ गया। मैं अगर अपर केस में कन्वर्ट करूँगा, कन्वर्टेड टू अपर केस यहाँ पर आ गया। लोअर केस में करूँगा, कन्वर्टेड टू लोअर केस आ गया, और डेढ़ सेकंड के बाद चला जाएगा। क्लियर टेक्स्ट करूँगा, टेक्स्ट क्लियर यहाँ पर आ गया। कुछ लिखूंगा, कॉपी टेक्स्ट करूँगा, कॉपी टू क्लिपबोर्ड यहाँ पर लिख कर आ गया, ठीक है। उसी के साथ साथ मैं क्या करना चाहूँगा, रिमूव एक्स्ट्रा स्पेसेस करना चाहूँगा। अगर यहाँ पर एक्स्ट्रा स्पेसेस हैं, रिमूव एक्स्ट्रा स्पेसेस पर क्लिक करूंगा तो यहाँ पर देखो एक्स्ट्रा स्पेसेस रिमूव लिख कर आ गया, और उसके बाद डेढ़ सेकंड के बाद चला गया अलर्ट हमारा। तो ये काम हम लोग जो है कर सकते हैं। तो I hope कि आप लोग को मज़ा आ रहा है इस कोर्स को करते हुए, और I hope कि आप लोगों ने जो है ये playlist जो है एक्सेस कर ली है, और उसी के साथ साथ आपने इसको सेव कर लिया यहाँ क्लिक करके, और यहाँ क्लिक करके बुकमार्क कर लिया। अगर आपने ऐसा नहीं किया तो जल्दी से जल्दी करो ऐसे, क्योंकि यहीं पर डालने वाला हूँ यार सारे के सारे वीडियोस में, और इसको आप अच्छे से फॉलो करो एंड डेफिनेटली आप जो है मास्टर कर पाओगे react को। एक चीज़ मैं यहाँ पर आप लोगों से पूछना चाहता हूँ और वो ये है कि आ, मैं चाहता हूँ कि आप मुझे इस कोर्स को रिव्यू करके दो कि सो फार आप लोग को कैसा लग रहा है एक्सपीरियंस, क्या आप सीख पा रहे हो चीज़ों को, क्या कोई चीज़ें अलग की जा सकती थी इस कोर्स के अंदर, मुझे बताओ। मुझे आप लोगों के फीडबैक की ज़रूरत है इस कोर्स को the best react course बनाने के लिए। तो आप मुझे नीचे कमेंट में ज़रूर बताना कि यार ये चीज़ें अगर हो जाती तो मज़ा ही आ जाता। और पाँच में से रेटिंग दो ज़रूर मुझे इस कोर्स को, आप क्या समझते हो पाँच में से कितने मिलने चाहिए, तो वो मुझे आप ज़रूर दो नीचे कमेंट सेक्शन में। सबके कमेंट का मैं वेट करूँगा। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.